Expanded form of numbers. आज हम नंबर्स की expanded form के बारे में पढ़ेंगे। एक्सपेंड का मतलब होता है खोलना। तो अगर हमारे पास नंबर हो जैसे है 23 और इसकी expanded form लिखनी हो, तो इसका मतलब है कि हमने 23 को खोल कर लिखना है। किस तरह से? इसमें जितने भी डिजिट्स हैं उनकी वैल्यूज़ लिखनी है। पहले प्लेसेस लिखते हैं। 23 में 3 की प्लेस वंस होती है, तो इसके ऊपर हमने लिख दिया ओ, ओ यानी वंस, और 2 की प्लेस टेंस है तो इसके ऊपर हम लिखेंगे टी, टी यानी टेंस। तो अब इन डिजिट्स की वैल्यूज़ कैसे लिखेंगे? लेफ्ट साइड से लिखना शुरू करते हैं। लेफ्ट साइड पे सबसे पहले पड़ा हुआ है 2, तो हम यहाँ पर लिखेंगे 2 और इसके बाद जितने डिजिट्स हैं उतने ज़ीरो लगाएंगे। तो 2 के बाद यहाँ पर सिर्फ एक ही डिजिट है तो यहाँ पर 2 के बाद एक ही ज़ीरो आएगा। उसके बाद लगाएंगे जमा का निशान और अगले डिजिट पे जाएंगे। तो यहाँ पर अगला डिजिट क्या है? 3 है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे 3 और 3 के बाद कितने डिजिट्स हैं? कोई भी डिजिट नहीं है तो यहाँ पर कोई भी ज़ीरो नहीं आएगा। तो यहाँ पर हमने 2 और 3 की यानी जो डिजिट्स हैं 23 में उनकी वैल्यूज़ लिखी। 2 टेंस पे था तो उसकी वैल्यू क्या है? 20, और 3 वंस पे है तो उसकी वैल्यू है 3। तो इनकी वैल्यूज़ को लिखकर हमने जमा की फॉर्म में लिखा, जमा लगाया बीच में, तो ये बन गई 23 की expanded form, यानी 23 को हमने खोलकर लिख दिया। अब एक और नंबर लेते हैं 45। 45 की expanded form लिखनी है तो इसमें अगर प्लेसेस देखें तो 5 वंस पे है और 4 टेंस पे। तो लेफ्ट साइड से इनकी प्लेसेस लिखते हैं यानी प्लेस वैल्यूज लिखते हैं। तो 45 किसके बराबर आना चाहिए? पहले 4 है तो हम लिखेंगे 4, पहले लिखेंगे 4 और यहाँ पर 4 के बाद कितने डिजिट्स हैं? एक ही डिजिट है तो यहाँ पर आ जाएगा एक ज़ीरो। अब प्लस का निशान लगाकर अगला डिजिट है 5, 5 लिखेंगे। 5 के बाद कोई डिजिट नहीं है तो यहाँ पर कोई ज़ीरो नहीं आएगा। तो 45 की expanded form क्या हो गई? 40 प्लस 5। अब एक और नंबर लेते हैं 346। अब हमने थोड़ा बड़ा नंबर लिया है तो इसकी प्लेसेस अगर देखें तो 6 वंस पे है, 4 टेंस पे है और 3 किस पे है? हंड्रेड्स की प्लेस पे। अब लेफ्ट साइड से शुरू करते हैं तो लेफ्ट साइड पे सबसे पहले पड़ा हुआ है 3, तो हम यहाँ पर लिखेंगे 3 और 3 के बाद कितने डिजिट्स हैं? 1 2, तो यहाँ पर आएंगे 2 जीरोस।
तो ये बन गया 300 और 300 क्या है? यहाँ पर जो मौजूद 3 है उसकी प्लेस वैल्यू है। अब हम यहाँ पर लगाएंगे जमा का निशान और अगले डिजिट पे जाएंगे जो कि है 4। तो यहाँ पर हम लिखेंगे 4 और इसके बाद कितने डिजिट्स हैं? एक ही डिजिट है तो कितने ज़ीरोज़ आएंगे? एक ही ज़ीरो आएगा। तो ये बन गया 40। तो 40 इस 4 की प्लेस वैल्यू है। अब जमा का निशान लगाएंगे और अगले डिजिट पे जाएंगे। तो अगला डिजिट है 6, यहाँ पर लिखेंगे 6 और इसके बाद कोई डिजिट नहीं है तो कोई ज़ीरो नहीं आएगा। तो 346 की expanded form क्या बनी? 300 प्लस 40 प्लस 6। तो expanded form में हम क्या करते हैं, एक नंबर में जितने डिजिट्स होते हैं उन सब की वैल्यूज़ लिखते हैं और दरमियान में जमा का निशान, यानी हम उस नंबर को खोलकर लिखते हैं। अब एक और एग्जाम्पल लेते हैं, 574। तो इसकी हमने expanded form लिखनी है। उसी तरह लेफ्ट साइड से शुरू करते हैं। तो पहले क्या है, 5, तो हम यहाँ पर लिखेंगे 5 और इसके बाद जितने डिजिट्स हैं उतने ज़ीरोज़ लगाएंगे। तो 1 2, 2 डिजिट्स हैं तो यहाँ पर हम 2 ज़ीरोज़ लगा देंगे। उसके बाद क्या आएगा, जमा का निशान और हम अगले डिजिट पे जाएंगे। अगला डिजिट है 7, यहाँ पर लिखेंगे 7 और इसके बाद कितने डिजिट्स हैं, एक ही डिजिट है तो यहाँ पर एक ज़ीरो आ जाएगा। उसके बाद क्या करना है, जमा का निशान लगाएंगे और अगले डिजिट पे जाएंगे। अगला है 4, तो 4 के बाद कोई डिजिट नहीं है तो कोई ज़ीरो नहीं लगेगा, सिर्फ 4 लिखेंगे। तो 574 की expanded form क्या बनी, 500 प्लस 70 प्लस 4। अब हम एक और एग्जांपल लेते हैं, 205। इसकी expanded form देखते हैं। लेफ्ट साइड से शुरू करेंगे तो पहले कौन सा नंबर है, 2, हम यहाँ पर लिखेंगे 2। इसके बाद कितने डिजिट्स हैं, 1 2, तो यहाँ पर आ जाएंगे 2 ज़ीरोस, उसके बाद जमा का निशान और फिर अगला डिजिट जो कि है 0, हम यहाँ पर लिखेंगे 0 और 0 के बाद एक ही डिजिट है तो एक ज़ीरो इसके साथ आ जाएगा। उसके बाद आएगा प्लस का निशान और फिर अगला डिजिट जो कि है 5, हम यहाँ पर लिखेंगे 5 और 5 के बाद यहाँ पर कुछ नहीं है तो कोई ज़ीरो नहीं आएगा। तो 205 की प्लेस वैल्यूज़ को हमने लिखकर जमा किया तो इसकी expanded form क्या बनी, 200 प्लस 0 प्लस 5। ज़ीरोस जितने भी इकट्ठे लिखे होंगे उसे ज़ीरो ही पढ़ा जाएगा।
एक और नंबर देख लेते हैं, सिक्स हंड्रेड। अब इसको हमने एक्सपेंड करके लिखना है, यानी खोल के लिखना है। तो लेफ्ट साइड से अगर देखें तो पहले सिक्स है, यहाँ पर लिखेंगे सिक्स, इसके बाद है वन टू डिजिट्स, तो यहाँ पर आ जाएंगे टू ज़ीरोस, उसके बाद जमा का निशान। अब यहाँ पर देखें तो अगला डिजिट है ज़ीरो, तो ज़ीरो लिखेंगे और उसके बाद एक ही डिजिट है तो एक ज़ीरो आ जाएगा, उसके बाद जमा का निशान और अगला डिजिट जो कि ज़ीरो है तो हम यहाँ पर लिखेंगे ज़ीरो और उसके बाद कुछ नहीं है तो कोई ज़ीरो नहीं आएगा। तो सिक्स हंड्रेड की expanded form है six hundred plus zero plus zero. तो इस तरह से हम किसी भी नंबर को उसकी expanded form में लिख सकते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक था expanded form of numbers.